Hi friends, मैं हूं Manav, welcome to movie Shuvie. Lala Bheemla <laughs> बहुत ही ज़बरदस्त गाना है, हाई ऑक्टेन गाना है। अगर नहीं सुना तो फुल वॉल्यूम पे सुनना, और अगर गाड़ी में सुन सको पूरा थंप के साथ क्लोज डोर के अंदर जो ब्र होता है, बहुत मज़ा आता है। बहरहाल अभी लाइव इवेंट चल रहा है, प्री रिलीज इवेंट इसको बोला जाता है Bheemla Nayak का। और pre release event specifically south industry की उपज है, बॉलीवुड में ज़्यादा ही नहीं होता है ये। और उसके अंदर पूरा तामझाम होता है। यहाँ पर भी आपको पूरा गाना बजाना दिखेगा, जो म्यूजिशियन है इसके पीछे वो दिखेंगे, त्रिविक्रम दिखेंगे जिन्होंने मूवी बनाई है, राणा दुर्गावती दिखेंगे आपको, और बाकी सब कलाकार भी यहाँ पर दिखते हैं, पवन कल्याण जी दिखते हैं, सब लोग बैठे हुए हैं। अच्छी चीज़ मुझे इस इवेंट की ये लगी, जितना मुझे समझ में आया, हालांकि हिंदी में नहीं है, उसके बारे में हम आगे बात करेंगे। एक दूसरे के लिए जो रिस्पेक्ट है वो मेरे को काफ़ी अच्छी लगी और काफ़ी जेन्युइन लगती है देखने में के अंदर। तो पवन कल्याण जी किसी के बारे में बात कर रहे होंगे, राणा दुर्गावती अपने बारे में बात नहीं कर रहे होंगे, किसी और के बारे में बात कर रहे होंगे। फिर जितने भी लीडिंग लेडीज़ हैं वो उनके जो मैंने विचार सुने वो भी इसी तरीके के हैं, that she is pleased to work with these mega stars and she always appreciate how these mega stars have helped her sharing the screen space, mentoring her. तो जो मेंटरिंग शब्द जब यहाँ पर आ जाता है ना, वो काफ़ी कमाल का वर्ड है। मेंटरिंग का मतलब होता है कि आपको एक पथ चिन्ह मिल जाते हैं। तो ये मुझे काफ़ी कमाल का वर्ड लगा है, the choice of word that the lady used. और यहाँ पर मैं संयुक्ता की बात कर रहा हूँ, उन्होंने यही वर्ड यूज़ करा, उसको सुन के मेरे को बड़ा मज़ा आया यार देख के कि जब आपके सीनियर्स आपको हेल्प करते हैं ना, तो आप बहुत ही कॉन्फिडेंट फील करते हो और बहुत ही ऐसा लगते हो you you are not an outsider, क्योंकि वो भी नई नई आई हैं, वो ज़्यादा मूवीज़ नहीं करी हैं, बट हालांकि उनके पास बहुत सारी मूवीज़ अचानक से आ गई हैं और acting talent is really getting appreciated and getting noticed. तो ये जितना भी तामझाम चल रहा है लाला भीमला का, वो काफ़ी मज़ेदार है। जैसे मैंने बोला काफ़ी रिस्पेक्टफुल हैं और अपने स्टार को लेके काफ़ी ज़्यादा मैं बोलूँगा पॉजेसिव भी हैं। इनके बारे में आप कुछ कह ही नहीं सकते हैं, अच्छा बुरा वो बिल्कुल सुनने के लिए राज़ी नहीं है। ऐसा नहीं है कि कोई भी परफेक्ट होता है, छोटी मोटी कमी भी नहीं निकाल सकते हैं आप। टू the extent कि मेरे पास कुछ कमेंट्स आए जैसे बोलते पवन कल्याण जी is God, तो I think that's their love for him, their respect for the star, respect for the art that they have, but they don't truly mean कि he is God. God is God almighty, जिसने ये दुनिया बनाई है। या फिर आप गॉड को अगर रिप्लेस करना चाहो अर्थ पे, at most you would see your parents as God. तो इससे ज़्यादा तो कुछ नहीं होता है, but that's their love for the star, for their art, I think. बहरहाल वापस आते हैं कि ये लाइव इवेंट था कैसा। ये देखो, ये लाइव इवेंट के अंदर एक भी हिंदी का शब्द यूज़ नहीं हुआ है अभी तक, अभी भी लाइव इवेंट चल रहा है। उससे मैं थोड़ा सा परेशान हूँ क्योंकि जब कल मैंने वालामई का देखा था प्री इवेंट, उसके अंदर हिंदी इंग्लिश के ट्रांसलेटर्स के साथ प्रेजेंटर्स ने सब कुछ प्रेजेंट किया। तो even if you are a non speaking audience, आपको भी समझ में आ रहा है, आपको हिंदी ऑडियंस के लिए भी समझ में आ रहा है, बट यहाँ पर आप हिंदी ऑडियंस को बिल्कुल भी गौर नहीं कर रहे हैं। इसकी टिकट्स जो हैं हिंदी के अंदर वो भी अभी तक अवेलेबल नहीं है बुक करने के लिए। हिंदी ट्रेलर का कुछ पता नहीं है और ऑलरेडी एक र्यूमर आ चुका है कि इसका शायद हिंदी वर्जन टाइमली रिलीज़ होगा ही नहीं। तो which is a scare because there is no explanation from the makers, no explanation from the stars, और सब लोग बहुत ज़्यादा वेट कर रहे हैं कहीं ऐसा ना हो कि मतलब डिले ही हो जाए और uh, आए ही ना, क्योंकि अगर परसों मूवी रिलीज़ हो रही है और आज तक ट्रेलर ही नहीं है, ये तो इम्पॉसिबल सा है, मतलब अनबिलीवेबल सा है। ये तभी हो सकता है जब आपकी डबिंग ही नहीं हुई है। बहरहाल फिंगर्स क्रॉस्ड कि हमें ये कंटेंट देखने को मिलेगा जैसा हम देखना चाहते हैं और जितनी हाइप बनी हुई है मूवी वैसे ही दिखे। और मैं आपको साथ में ये भी बता सकता हूँ कि इसका ट्रेलर टू भी आ गया है, वो आज ही रिलीज़ हुआ है, अभी थोड़ी देर पहले ही रिलीज़ हुआ है। इसका ट्रेलर टू में ज़्यादा एक्शन आपको दिखेगा, ज़्यादा वी एफ एक्स का इस्तेमाल किया गया है, डायलॉग बाजी बहुत ज़्यादा हेवी लग रही है। हालांकि मुझे कुछ नहीं समझ में आया अगेन, because उसके नीचे कुछ भी सबटाइटल्स नहीं है, बीच में कुछ कुछ जो इंग्लिश के वर्ड यूज़ किए जाते हैं उससे कुछ थोड़ा बहुत समझ में आ रहा है कि इसके अंदर कोई हाई ऑक्टेन कॉन्वर्सेशन हो रही है, थोड़ी सी हीटेड आर्गूमेंट्स हो रही हैं, थोड़ा हीरोइज्म से बड़े बड़े डायलॉग्स आ रहे हैं, बस इतना ही समझ में आ रहा है। पर्पस क्या है इस मूवी का, क्या ये लेसन देना चाहती है, उसका कुछ क्लू नहीं है, बट हीरोइज्म से भरी हुई है ये ज़रूर समझ में आ रहा है। बहरहाल टू कंक्लूड, हिंदी का रिलीज़ होगा कि नहीं होगा I don't know, जैसा चल रहा है ऐसा लग रहा है डिले हो जाएगी, पता नहीं। I am just keeping my fingers cross कि हिंदी के अंदर रिलीज़ हो और कुछ कंटेंट और कुछ मटेरियल हमें देखना शुरू हो। जो आपका लाइव इवेंट चल रहा है उसके अंदर हिंदी का इस्तेमाल नहीं किया जा रहा है, इस चीज़ से as Hindi audience and as fan मुझे अच्छा नहीं लगा। आपकी क्या प्रतिक्रिया ज़रूर शेयर करना। और जो ट्रेलर टू आया है जो मैंने भी देखा है, आप भी देखो, काफ़ी मज़ेदार ट्रेलर है, ज़्यादा हाई ऑक्टेन है, इसके अंदर और भी ज़्यादा एनर्जी आपको फील होगी। तो मिलते हैं एक और रिव्यू एक और अपडेट के साथ। Don't forget to subscribe the channel. Bye bye.